हाय फ्रेंड्स, मैं Jageshwar Kumar पुनः samridhi Education यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, चूँकि GS की सीरीज चल रही है और आपको इंडियन पॉलिटी का सीरीज रेगुलर मिल रहा है दोस्तों, तो उसी कड़ी में हम लोगों ने हिस्ट्री के लिए भी एक सीरीज शुरू करने का आज से प्रारंभ किया है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको GS से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट्स की सीरीज मिलेगा, प्लेलिस्ट में सारे सीरीज का, सारे सब्जेक्ट्स का सीरीज मिलेगा। इसलिए दोस्तों आप चैनल को देखिए, जुड़िए और दोस्तों मैं चाहूँगा कि आगे हम लोग अपना शुरू करें। तो आज दोस्तों इतिहास, modern history, जैसा कि दोस्तों आपको मालूम है कि इतिहास तीन भाग में बटा हुआ है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और aadhunik etihas. modern history को हम लोग दोस्तों aadhunik etihas कहते हैं। दोस्तों जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस का ट्रेंड जो देखा गया है, जो क्वेश्चंस पिछले साल आए हुए हैं, पिछले वर्षों में जो क्वेश्चंस आप पूछा गया है, उसमें इतिहास में दोस्तों देखा जाता है कि ज़्यादातर क्वेश्चंस aadhunik etihas का रहता है, modern history का रहता है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे जो आज शुरू करने जा रहे हैं वो modern history का introduction आज है और हम लोग जो सीरीज शुरू करेंगे वो modern history का सीरीज शुरू कर रहे हैं दोस्तों। modern history का सीरीज कंप्लीट करने के बाद फिर हम लोग प्राचीन इतिहास पे जाएंगे, मध्यकालीन इतिहास पे जाएंगे, आपका एक भी पोर्शन छूटेगा नहीं दोस्तों। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, ताकि जो मुहिम samridhi Education यूट्यूब चैनल के माध्यम से चलाया जा रहा है, एक शिक्षा का अलग जगाने का जो प्रयास किया जा रहा है, वैसे दोस्तों जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, बाहर रह के पढ़ नहीं सकते हैं, जिनके पास समस्याएं हैं, जो जॉब कर रहे हैं, समय निकाल के कोचिंग जा नहीं सकते हैं, दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप अगर यूट्यूब के माध्यम से इस चैनल से जुड़ते हैं तो निश्चित तौर पर टॉपिक बाय टॉपिक आपको उन सारी चीज़ों को दिया जाएगा जो आप एक कोचिंग में जाके पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो आइए हम लोग समय को ना बिताते हुए हम लोग अपना पाठ शुरू करते हैं। तो दोस्तों introduction Of modern history, aadhunik etihas ka parichay. दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि किसी भी विषय को पढ़ने के लिए सबसे पहले उसको कैटेगराइज करना जरूरी होता है दोस्तों। और कैटेगराइज करने के बाद सबसे पहले हम लोग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक उसमें से होता है उसको हम लोग करने का प्रयास करेंगे। उसके बाद सारे पोर्शंस को करेंगे दोस्तों। हम लोग करते क्या है, बिना कैटेगराइज करते हुए पढ़ते हैं तो, और जहाँ एनर्जी हम लोग को आ, कम लगाना चाहिए वहाँ ज़्यादा एनर्जी लगा देते हैं, और जहाँ ज़्यादा एनर्जी लगाना चाहिए वहाँ कम एनर्जी लगाते हैं। नतीजा क्या होता है दोस्तों, हम लोग को निराशा हाथ आती है। इसलिए सबसे पहले मैंने modern history को कैटेगराइज किया है। तो पहला जो स्रोत एवं उपागम है दोस्तों, मतलब aadhunik etihas को जानने का स्रोत क्या है और उसके जानने के तरीके क्या हैं, मतलब जो स्रोत है वो किन किन तरीकों से आया हुआ है। तो ये दोनों चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे स्रोत एवं उपागम में। उसके बाद है यूरोपियों का आगमन एवं ब्रिटिश शक्ति का सुदृढ़ीकरण। आप लोग को मालूम होगा दोस्तों कि हमारे देश में यूरोपियों का आगमन होना शुरू हुआ, उसमें पुर्तगाली आए, डच आए, डेनिश आए, बहुत सारे ब्रिटिश आए, उसमें ब्रिटिश शक्ति का क्या हुआ, सुदृढ़ीकरण हुआ। तो इस अध्याय में हम लोग देखेंगे दोस्तों कि यूरोपियों का आगमन का क्रम क्या रहा है, यूरोपीय यूरोपीय जो आग आए उन्होंने क्या क्या किया, उसमें ब्रिटिश जो आए वो अपनी शक्ति को कैसे सुदृढ़ किए, भारत में उस, उन्होंने अपनी स्थिति को कैसे मजबूत किया, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इस अध्याय में करेंगे दोस्तों। उसके बाद कंपनी शासन के विरुद्ध बढ़ता विद्वेष। जब कंपनी यहाँ पे शासन स्थापित कर देता है तो उन लोगों में उनके उसके प्रति असंतोष कैसे फैलता है, लोगों में उसके प्रति विद्वेष की भावना कैसे आती है, इस अध्याय में हम लोग देखेंगे दोस्तों। आपको मालूम होगा दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह अपने भारतीय इतिहास में एक युगांतकारी घटना थी। तो अठारह सौ सत्तावन के पहले भी जो ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध जो जन असंतोष था, जो लोगों में जो असंतोष की भावना थी, उसका कहीं ना कहीं परिणाम जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह के रूप में सामने आता है दोस्तों। तो इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इस अध्याय में करेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे दोस्तों सुधार आंदोलन। सुधार आंदोलन में दोस्तों हम लोग दो तरह का आंदोलन की चर्चा करेंगे। दो तरह का सुधार की बात किया गया है, एक सामाजिक धार्मिक और एक सामाजिक सांस्कृतिक। तो सामाजिक धार्मिक आंदोलन किस तरह से हुए, सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलन किस तरह से हुए, तो जितने भी सामाजिक धार्मिक और सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलन है सारों को हम लोग एक एक करके इस अध्याय में हम लोग अध्ययन करेंगे। उसके बाद दोस्तों है स्वतंत्रता संघर्ष का आरंभ। आखिर स्वतंत्रता के लिए लड़ाई कब से शुरू हुई, स्वतंत्रता की लड़ाई जो हुआ उस भारत में आधुनिक राष्ट्रवाद का प्रारंभ होता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ये दो चैप्टर को, दो यूनिट को हम लोग इसमें देखेंगे दोस्तों कि आखिर जो राष्ट्रवाद का प्रारंभ हुआ उसके पीछे कारण क्या थे, राष्ट्रवाद प्रारंभ होने के, के पीछे निहित कारणों में से उसकी विशेषताएं क्या थी, आखिर कौन ऐसे कारण है जो मजबूर किया राष्ट्रवाद को आगे आने का। तो इन तमाम बातों को हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। और फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कैसे हुई, स्थापना के बाद उसका उदारवादी चरण, उदारवादी जो चरण था वो कैसा था, उदारवादी चरण में कौन-कौन लोगों का महत्वपूर्ण भूमिका था, इन तमाम बातों का अध्ययन दोस्तों हम लोग इस चैप्टर में करेंगे। उसके बाद दोस्तों राष्ट्रीय आंदोलन, एक यूनिट बनाया गया राष्ट्रीय आंदोलन जो 1905 से 1918 के बीच में आता है। तो हम लोग देखेंगे कि आखिर 1905 से 1918 के बीच में कौन-कौन से राष्ट्रीय आंदोलन हुआ और उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा और औपनिवेशिक शक्ति को कमजोर करने में उसकी भूमिका क्या रही। इन तमाम बातों का अध्ययन दोस्तों हम लोग इस चैप्टर में करेंगे। फिर है दोस्तों जन राष्ट्रवाद के युग का आरंभ, जन राष्ट्रवाद के युग का आरंभ।
दोस्तों ये जो चैप्टर है जन राष्ट्रवाद के युग का आरंभ, ये जो यूनिट है दोस्तों यहाँ से aadhunik etihas में एक नया मोड़ लेता है, aadhunik etihas में एक नया आयाम की शुरुआत होती है, क्योंकि गांधी जी का यहाँ पे आगमन हो जाता है, गांधी जी का अभ्युदय होता है और भारतीय aadhunik etihas में गांधी जी के आने के बाद जो ऐतिहासिक घटनाएँ हैं वो एक नया मोड़ लेती है और नया मोड़ लेने के बाद उनसे, उनसे संबंधित तमाम बातों को दोस्तों हम लोग के अध्याय में देखेंगे। उसके बाद दोस्तों स्वतंत्रता एवं विभाजन की ओर, जो जिसका समय रहा दोस्तों उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में। तो आखिर उन्नीस सौ उनचालीस से सैंतालीस के बीच में स्वतंत्रता के लिए तो बहुत सारे काम हुआ, लेकिन उसके साथ साथ एक दुखद घटना भी घटता है दोस्तों, वो विभाजन का, भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो जाता है। तो इन तमाम बातों का कैसे होता है, क्या कारणें निहित होती है, कौन कौन सी तमाम बातें उसके लिए जिम्मेवार होती है, इन तमाम बातों को हम लोग दोस्तों इस चैप्टर में देखेंगे। फिर दोस्तों ब्रिटिश शासन के अधीन भारत, आखिर ब्रिटिश शासन जब था तो उसके अधीन हमारा भारत कैसे था, उसका आर्थिक स्थिति क्या था, सामाजिक स्थिति क्या था, राजनीतिक स्थिति क्या था, धार्मिक स्थिति क्या था, इन तमाम बातों का अध्ययन दोस्तों हम इस चैप्टर में करेंगे। उसके बाद लास्ट जो यूनिट है दोस्तों वो है स्वतंत्रता एवं स्वतंत्रता विकास, यानी भारत को स्वतंत्रता मिल जाती है, उसके बाद स्वतंत्रता के बाद का भारत। तो स्वतंत्रता के बाद के भारत में दोस्तों हम लोग नेहरू का काल देखेंगे, पंडित नेहरू का काल देखेंगे, इंदिरा गांधी का काल देखेंगे, लाल बहादुर शास्त्री का काल देखेंगे। इसमें महत्वपूर्ण जितने भी प्रधानमंत्री हुए स्वतंत्रता के बाद जिनका कार्यकाल रहा, उन तमाम बातों को हम लोग देखेंगे, उनकी पृष्ठभूमि क्या रही, उन्होंने अपने देश के लिए क्या क्या किया, विश्व के साथ उनका क्या रिलेशन था, इन तमाम दोस्त बातों को दोस्तों हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। तो ये आपका aadhunik etihas का आपका परिचय था दोस्तों। अब हम लोग कल से दोस्तों यहाँ पे जो शुरू करेंगे वो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे दोस्तों। सबसे पहले इस पोर्शन को शुरू करेंगे और इस पोर्शन को कंप्लीट करने के बाद एक एक करके सारे पोर्शंस को हम लोग चलेंगे। क्योंकि क्वेश्चन का एनालिसिस करने पर पता चलता है दोस्तों कि गांधी के आगमन के बाद के पोर्शन से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं, तो क्यों ना हम क्वेश्चन के अनुसार चले दोस्तों, क्योंकि we have to crack the examination, हमको एग्जामिनेशन को क्रैक करना है और एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए एक रणनीति के तहत, एक प्लानिंग के तहत पढ़ना आवश्यक होता है दोस्तों। हमको पढ़कर विद्वान नहीं बनना है, हमको पढ़कर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को पास आउट करना है दोस्तों। ये मेरा साफ संदेश है। इसलिए एग्जामिनेशन का ट्रेंड क्या है, एग्जामिनेशन का एनालिसिस क्या है, किस क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रैटेजी बनाना है और हम लोग को उसी के अनुसार हम लोग को आगे की पढ़ाई करना है दोस्तों। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि ये वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। दोस्तों मैं इस चैनल के माध्यम से, samridhi Education यूट्यूब चैनल के माध्यम से तमाम विषयों का सीरीज चलाया जाएगा और आप तक वो वीडियो पहुंचाने का कार्य हम लोग करेंगे, ताकि आप घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं। और जो आप तैयारी छोड़ चुके हैं या जो आपको तैयारी में समस्याएं आ रही हैं वो समस्याएं नहीं आए दोस्तों। तो मैं पुनः आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि अधिक से अधिक लोगों तक यह वीडियो पहुँच पाए और अधिक से अधिक लोग इसका फ़ायदा उठा सके दोस्तों।